गुद मॉर्निंग फर्स फ्लास तुड़े वी रीड पेंज नंबर फॉर्टीन इन कंप्यूटर बुक प्लेस्ट वेर कंप्यूटर्स आर यूज्ट प्लेस्ट यानि स्थान जहां पर कंप्यूटर पाए जाते हैं यहां उनका उप्योग किया जाता है हमने देखा है कि क्या है कंप्यूटर हर किसी स्थान पर यानि प्रतियक स्थान पर पाए जाते हैं अब हम क्या देखेंगे लेटर सी देखेंगे कि वाट कंप्यूटर्स दूसोर डिफ्रेंट प्लेस अलग अलग स्थानों पर क्या क्या कारे करते हैं या उनका क्या क्या उप्योग होता है Schools Schools It is used in schools for School में क्या कार्म करते हैं Computer में हम क्या कारे कर सकते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे Teaching यानि पढ़ने के लिए Keeping Records of Books Books के Records रखने के लिए Keeping Records of the Attendance Attendance के Record रखने के लिए हम Computer का Use करते हैं Next is Offices It is used in offices for Storing Information कोई भी जो information है Office में जो Customers की होती है उसकी information हम कहां रखते हैं Computer में Writing, E-mails E-mails भेजने के लिए Printing Letters Letters को Print करने के लिए हम इसका Office में योग करते हैं यानि इसका Use करते हैं Next आता है Banks It is used for Banks Keeping Records of Customer Customers के Records रखने के लिए Depositing Money Money को निकालने के लिए Taking Out The Money जम पैसे जमा करवाने और निकालने के लिए भी हम Computer का Use करते हैं Hospitals It is used in Hospital for Keeping Records of the Patients जो भीमार होते हैं उनका Records कहां पर रखते हैं हम Computers में Keeping Records of Medical Test उनके जो Medical Test होते हैं उनकी रिपोर्ट्स Diagnosis और Disease जो मशीन के द्वारा हम जाचे करते हैं उनका भी रिकॉर्ड हमारे कम्प्यूटर में होता है तो आपको पेज नमबर 14 रीड करना है Thank you, have a nice day